नमस्कार प्यारे साथियों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण विषय की। जैसा कि आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि ये हमारा बारिश का सीजन यानी कि मानसून का सीजन चल रहा है और मानसून के सीजन के आते ही हमारी इम्यूनिटी के बैंड बज जाते हैं। क्यों बैंड बज जाते हैं कि क्योंकि इस टाइम बैक्टीरिया जनित बहुत सारे रोग होते रहते हैं, जिसके कारण हमारी इम्यूनिटी के अंदर बहुत ही कम क्षमता बची होती है कि वह अन्य रोगों से लड़ सके। और एक चीज और आपको बहुत ही अच्छे से पता होगी कि बरसात के समय आपके आसपास पड़ोस में, मोहल्ले में, टोले में, गांव के चारों तरफ क्या हो जाता है, छोटे छोटे गड्ढों में पानी जमा हो जाता है और ये पानी धीरे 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 गड्ढों में प्रदूषण के कारण क्या होता है, सड़ने लगता है। और इस सड़े हुए, इसी सड़े हुए पानी के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया उत्पन्न होते हैं और साथ में उत्पन्न होते हैं बहुत सारे खतरनाक डेंजरस मच्छर। जी हां प्यारे साथियों, मच्छर। और वो मच्छर क्या करने वाले हैं, अलग अलग प्रकार के मच्छर अलग अलग प्रकार की भयंकर से भयंकर बीमारियों को जन्म देते हैं। तो आज मैं उन्हीं बीमारियों में से आपके लिए आगाह करने आया हूं कि आपको किस बीमारी और किस मच्छर से बचना है। तो इस टाइम में यानी कि जो बरसात का सीजन होता है और बरसात के सीजन के होने के बाद का जहां पे पानी जमा है और उस पानी में भी कीचड़ होता है, कीचड़ के होने के बाद यानी कि बरसात के खत्म होने के बाद धीरे धीरे जब वो उसकी क्या होती है, धीरे धीरे गर्मी बढ़ती है कीचड़ में, तो उसमें पैदा होता है एक बहुत ही भयंकर मच्छर जो कि है एडीज एजिप्टाई। जी हाँ, एडीज एजिप्टाई, और जिससे फैलता है क्या, डेंगू वायरस। क्या फैलता है, डेंगू वायरस। और कमर तोड़ रीढ़ की हड्डी का बुखार होता है, भयंकर प्लेटलेट्स डाउन करता है। तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं डेंगू वायरस के बारे में। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए, अभी से आपको सावधान हो जाना है, बने रहिए पूरे वीडियो में। जानते हैं आज हम लोग डेंगू के बारे में क्या होता है, डेंगू कैसे होता है, क्या क्या सावधानियां आपको बरतनी चाहिए डेंगू से। अभी से आपको एकदम से गांठ बांध लेना है इन चीजों का, तो हो जाए सावधान। तो यह दिख रहा है आपके सामने एक भयंकर घनघोर एडीज एजिप्टाई, जो क्या है भाई, डेंगू का मच्छर है और यही बरसात के गड्ढे में आपके आसपास पड़ोस पे पलता है और भयंकर रोग को जन्म देता है। अब अगर हम डेंगू की बात करें कि भाई कब किस मौसम में होता है, तो बारिश के मौसम में डेंगू से सावधान रहें। भारत में अगर हम आंकड़ों को देखें अभी तक के, तो भारत में यह रोग बरसात के मौसम में और सबसे ज्यादा बरसात के तुरंत बाद, बरसात के तुरंत बाद आपको डेंगू से सावधान होने की जरूरत है, वरना रीढ़ की हड्डी का कमर तोड़ बुखार आपको आ सकता है। ठीक है, यानी कि जुलाई एवं अक्टूबर के महीने में सबसे ज्यादा प्रभावी बीमारी है, सबसे ज्यादा लोगों को यह होता है। और आगे बात करें कि भाई हो गया तो पता कैसे चलेगा हो गया, कैसे पहचानोगे, तो पहचानने के लिए क्या होगा भाई, पेट में दर्द होगा, कई बार वोमिटिंग, कई बार उल्टियां होंगी। और सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है क्या भाई? बुखार आना, तेज बुखार आना। और तेज बुखार और डेंगू सबसे भयंकर काय में होता है कि प्लेटलेट्स डाउन करता चला जाता है, प्लेटलेट्स डाउन करता ही चला जाता है। खून की उल्टी, नाक से खून आना, मसूड़ों से खून आना, थकावट, कमजोरी, चिड़चिड़ापन महसूस होना, शरीर में स्वेलिंग, ये सारे लक्षण किसके हैं? डेंगू के हैं। उल्टी करने पर भी ब्लीडिंग होना, आंखें लाल हो जाना, भयंकर बुखार, ये इतने भयंकर भयंकर लक्षण डेंगू के हैं। और डेंगू खतरनाक कब होता है? तो डेंगू खतरनाक तब हो जाता है जब इसका अच्छे से इलाज नहीं कर पाते। अगर हम इसका अच्छे से इलाज नहीं कर पाते तो धीरे धीरे प्लेटलेट्स इतनी डाउन हो जाती है कि रोगी की क्या हो जाती है, मौत हो जाती है। तो इसीलिए सावधान होने की जरूरत है। जल्दी से जल्दी हमें इन लक्षणों को जान करके तुरंत किसी डॉक्टर के पास इलाज करवाना जरूरी हो। कुछ ऐसी भी हालात हो जाती है रोगी की बेचारा बेड में पड़ा रहता है और भयंकर रूप से पीड़ित हो जाएगा। अब बचाव के लिए क्या क्या करें भाई? बचाव के लिए अभी से आपको अपने आसपास क्या करना है? पहली बात, अपने आसपास पानी जमा नहीं होने देना है। अगर पानी जमा है तो क्या करना है भाई? तो उस पानी में तेल डाल देना है। तेल डालने से क्या होगा कि जो मच्छर है वो पानी के ऊपर बढ़िया बैठ के तैरता रहता है पृष्ठ तनाव कारण। अब अगर उस पानी में हम तेल डालेंगे तो मच्छर डूब जाएगा, क्योंकि उसी पानी के अंदर वो मच्छर प्रजनन करते हैं जो डेंगू मलेरिया सभी बीमारियों को जन्म देते हैं। तो उसके प्रजनन को रोकने के लिए उस पानी को हम या तो हटा दें, ना हटा पाए तो उसमें तेल डाल दें। तेल डालने से उका हो जाएगा, मिट्टी का तेल डालने से वो डूब के मर जाएगा। पहली बात यह करनी है, पानी जमा होने से रोकें। एकत्रित पानी पे मिट्टी का तेल डालना, या तो हम क्या कर सकते हैं भाई, जमा हुआ मोबी ऑयल डाल दे, जला हुआ तेल, जिसको जला हुआ तेल कहते हैं, खराब वाला तेल डाल दे वो भी ठीक है। पुराने कूलर इत्यादि के पानी फेंक देना, आसपास जहां अंधेरा है भाई, सबसे ज्यादा अंधेरा और नम स्थानों में सबसे ज्यादा दूसरा नंबर है इनका टारगेट, अंधेरे और नम स्थान। अंधेरे और नम स्थानों में जाकर के क्या करें, डीडीटी का छिड़काव। किसका छिड़काव कर दिया जाए? डीडीटी का छिड़काव कर दिया जाए। पानी से भरे बर्तन टंकियों को ढक कर रखे जाएं। रुके हुए पानी में गंबूजिया मछली डालें। मछली की एक प्रजाति होती है गंबूजिया, इस मछली को डालेंगे तो कीड़ों को खा जाएगी, ठीक है। और घरों के दरवाजे और खिड़की पे क्या लगवा दें, जाली लगवा दें। सोने में मच्छरदानी लगा के सोएं, मॉर्टिन लगा के सोएं। ये सारी सावधानियां करें ना। इन सारी सावधानियों के द्वारा आप इस भयंकर बीमारी से क्या कर सकते हैं, खुद को बचा सकते हैं और लोगों को जागरूक करके अपने आसपास वाले लोगों को भी बचा सकते हैं। यही समय है प्यारे साथियों, तो आपको एक काम जरूर करना है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है कि आपके आसपास पड़ोस रिश्तेदार सभी लोग डेंगू से बच सके और अभी से इसके लक्षणों को जान सके। और आप लोगों को भी सावधानी बरतना है। तो बने रहिए, हम मिलते हैं अगले वीडियो पे सभी के साथ। Bye bye.